अज़ देखिवा ए लेट्टर टू गौड रहो तिनुटि मोस्ट इम्पोर्टेंट कोश्चिन जहाँ आमरे एक्जाम रहाशी हो फास्ट कोश्चिन हला वाट मेड लेंचो राइट लेट्टर टू गौड वाट मेड लेंचो लेंचो कोई मिन्दी कौण हला जैसे राइट लेट्टर टू गौड शे भगवान को पाको उटे चिठी लेखिला तर वाइट लेंचो राइट लेट्टर टू गौड लेंचो काहिं की भगवान को पाको उटे चिठी लेखिला आंसर हला लेंचो वाज शोक और लेंचो वाज शोक और लेंचो पूर आश्चो जो ही आई थिला बिश्मी तो ही पड़ि थिला चक्की तो ही पड़ि थिला एंड इज हाट वाज फिल्ड विथ शाटनेश आता हुरुदय फिल्ड विथ शाटनेश शाटनेश मींची दुखरे भरपूर हिये थिला जेटे विए स्टार्म माने जट कुमप्लेटली देमेज तार अर्थहला संपुर्ण रुपए धुणश कर देए थिला His standing crops छिड़ा है इथिवा सस्य गुडिकु संपुर्ना रुपे जड़ जेते बेले नश्टो करीदी इथिला भन्शो करीदी इथिला सेते बेले कण है इथिला ना लेंचर हुदय दुखरे भरपूर है इथिला Though he became helpless he was not hopeless Though means जदिच जदियो he became helpless बेसाहरा ही पुडिला he became helpless बेसाहरा he became helpless परफ्तो से जदियो से बेसाहरा ही पुडिला he was not hopeless किन्तो आसाहरा हेला नहीं दिश इनोसेंट फर्मर was under the impression that God is merciful and could see what is deep in one's concerns this innocent farmer आर अर्थला एजो निरिहा फार्मर जणांक कुर्सका जणांक अर्थलेंचा कु बुझ होजी was under the impression तरा गोटे मात्र भावना थिला that God is merciful ज़े भगवान हो चन्ती merciful merciful मिन्स दयाबान and could see what is deep in one's concerns आर भगवान जएकी सब कीची देखी पर्थले could see what is deep in one's concerns जणांकर भीवेक वितरी जणांकर भुदर कथा कु शेकण कर थिले भगवान के बला जानी पर थिले and the following Sunday at daybreak तेनू आसंता संडरे daybreak सकालरू daybreak मिन्स प्रत्तिवस अतो यतले दिना हेला आसंता सकालर सकाल समय रेकण कर्ची he wrote a letter to God से भगवान को पाखकु बड़े चिठी लेखिला intimating him जणें करी से चिठी रे जणेला about his sorrow लेंचो तार दुखविश्वरे जणेला and requesting him भगवान को अनुरोध कला to send him ता पाखकु पठेवा पाई लेंचो पाखकु पठेवा पाई 100 पेशो पठेवा पाई लेंचो भगवान को अनुरोध कला से लेटर माध्य मरी to meet his needs आव जोव 100 पेशो रे लेंचो तार आभश्चक ताकु परिपुरण करी पारिवा till the new crops were grown 9 फसल आसिवा पर्जन्त ताकु 100 पेशो स्तरकार वली लेंचो चिठीटी रे लेखिला आव लेखिकी भगवान को पाख को पठेला यह हला फर्स्ट कोसिन चालों तो जीवा नेक्स्ट कोस्टिन कु नेक्स्ट कोस्टिन जीवला अरंचो ओड़ लेखिला आव से लेखिला अर्थल समय लेखिली टीवा परे पोस्टमाइन को रेखिला ऍर ओड़े लेखिला आवसे लेखिला ये पोस्ट मेंजण को काण कलें। आंसर चालन देखिवा। विथ ओसन अफ होफ। लेंचो रोट दी लेटर टु गड। विथ ओसन अफ होफ। थार अर्थ हला। ओसन अफ होफ मिन्च प्रचुर आसा नही। ओसन मिन्च महासागर। महासागर अरे जलविंदु जत्तिकी होची तारतो प्रचुर परिम्यानारो जलवर आसी होची ठीक साही परी एड़क वाला ओसन अफ होब। तार अर्थ हला प्रचुर मात्रारे आसा नही। लेंचो रोट दी लेटर टु गड। लेंचो रोट लेंचो लेखिला। द लेटर चिठीटी टु गर भगवान को पाकुकु लेखिला। एन ड्रप इट इन्टु दी मेल बोक्स। आउ लेखिसारीवा परे ड्रप करदला अर्थ पकेला नही किरी। एट मीनची चिठीटी कु। इन्टु दी मेल बोक्स। मेल बोक्स मीनची आमें जानीचे पोस्ट ओफिसर अगरे गोटे बोक्स थाए जोटे की आमें चिठीवडी कु पको जे। तो शेटामा मेल बोक्स ओलिक हुजै। तो नही किरी कांग कला ना लेंचो ड्रप करदला मेल बोक्स रे चिठीटी कु। When the postmaster, postman collected the letter, when the postman, अर्थ जते बेले postman जनका collected कले, संग्रह कले, चिठीटी कू, from the mailbox for stamping, stamp मारी बापाई, जते बेले mailbox रू, postman जनका चिठीटी कू संग्रह कले, he love at the sight of the letter bearing the address to God. He love, means, से हसी ले, at the sight of the letter, चिठीटी कू देखी करी, से हसी ले, bearing the address to God, और जो चिठीटी रे, address थिला, से चिठीटी बेर करू थिला, अर्थ आड्रेस बहन करू थिला, to God, का पाखकू, ना भगवान का पाखकू. Never in his career, as a postman, had he known that address. तापर से देखीला, हाभीला, कला never in his career, ता career भीतरी, केबे हेले, ये जे postman, पोस्ट मेन हिसा परे, तार जिवनी भीतरी, चाकिरी जिवनी भीतरी, had he known that address. केबे हेले, ये प्रकार, आड्रेस भगवानांको लेखा थिपा, भगवानांको पाखकू, लेखा थिपा चिठीटी, से केबे देखीनो थिला. And he love at a, love a, hearty love, say love, माने, फुर्दय भरा हसिला, and carried it to the postmaster, and showed it to him. आउ, carried माने धरिकी नेला, it to the postmaster, postmaster पाखकू को धरिकी गला, and showed it to him, तांको नेकिर चिठीटी को देखेला. यहला second question, ताब राम लेकिवा, third question, चलाओं, third question लेकिवा, what made Lencho write the second letter to God, and what did the letter content, तो हला, what made Lencho write the second letter to God, Lencho, काहें की, काण पाई, Lencho लेकिला, the second letter, दित्यो चिठीटी, to God, भागवानंको पाखुदू, what did the letter content, आउ, चिठीटी रो, दित्यो चिठीटी रो, विशावस्तु काण थिला, answer देखिवा, चलांचू, Lencho had written a letter to God, requesting him, for hundred pesos, to meet his need, Lencho had written a letter to God, Lencho लेकितिला चिठीटी, भागवानंको पाखुदू, requesting him, under the category, for hundred pesos, एका सह पेशो, पठेवा पाई, भागवानंको पाखुदू, चिठी लेकितिला, to meet his need, तारा आभश्यको, आभश्यको ताकू, पूरण करिया पाई, ताको hundred pesos पठेवा पाई, Lencho लेकितिला भागवानंको पाखुदू, उटी चिठी, आण, आण, गेटिंग, 70 पेशोस, आण, लेंचो जेति बड़े, देखिला, चिठी माध्यों हरे, 70 पेशोस आशीची, he got angry, शे रागी गला, लेंचो रागी गला, एंड, थाट दाट, आण, भाविला जे, God, who is omniscient, भगवान, जे की होच नथी omniscient, omniscient, अर्थ होला, सर्भग्यों, one who knows everything, जे सबगीच जानी, सर्भग्यों, तो भगवान होच न सर्भग्यों, and omnipresent, that means, सर्भ विद्यमान, तर अर्थ होला, one who is present in each and every place, प्रत्यक जागारे, जे अचंदी, विद्यमान अचंदी, omnipresent, and omnipotent, that means, powerful, most powerful, सर्भ शक्तिमान, तो से कहिले कन, ना God who is omniscient, omnipresent, and omnipotent, भगवान, जे की उचंदी, सर्भग्यों, सर्भविद्यमान, आउ सर्भशक्तिमान, could not have made such a mistake, केवेहले से, एई भली, such a mistake, एई भली भूल, भगवान करिना थिवे, nor could he have denied, आउ से केवेहले मनामध्य करना थिवे, deny means, मना करिना थिवे, for sending the money, he had requested, से अनुरध करिथिवा पईशाकू, पठेवा पाईं, भगवान केवेहले मना करिना थिवे, suspecting the hands of post office employees, suspecting, that means, संदया करी करी, the hands of post office employees, post office रे काज्य करू थिवा, कर्मचारी मानं करो, कर्मचारी मानंकू, संदया करी, in such vicious work, एई जो पापकाम करी चन्ती, भगवान पठे चन्ती सहे, से भाभूची, किन्तो एमाने मत्य दले, 70 पेसोस, थो एई जो vicious work, he collected pen and paper, लेंचो, पूनी जाइकिरी pen आपपर आनिला, and started writing, आउ लेखिवा आरंभ कला, the second letter, दीतिय चिठिटी, to God, कहा पाकु को लेखिला, भगवान को पाकु को लेखिला, informing Him, तांकू जनें करी लेखिला, कन जनें करी लेखिला, the dishonesty of post office employees, post office, कर्मचारी मानंकर, असाधु कार्जियो, कन असाधु कार्जियो, ना से भवावीची, जे भगवान निश्चीत 100 पेसोस मपाखु पठी चन्दी, किन्तु, मते post office employees माने 70 पेसोस थाड़ी चन्दी, आउ 30 पेसो से माने रखिदी चन्दी, तो इप्रकार भवावीकरी से लेखिला, and he has also requested God, आउरी मते से भगवान को रिक्वेस्ट कर ला, कन? To send him the rest amount directly, not but not by mail, कहला directly मते पठेवे, ए जो rest amount अची, भळका जो 30 पेसो अची, सेटा मते directly पठेवे, not by mail, कमुनी से mail माध्य हमरे पठेवे नाही, यहाँ दित्यची ठीटीरे लेंचो कन कला, ना बर्ण ना करिक्री भगवान को पाखकु, दित्यची ठीटी लेखिला, जेर फ्रेंड्स, एई जो तिनीडा कोस्टिन, प्राय आमजदी गत्त किची बर्षर कोस्टिन देखिवा, बोड पर इखेरे, ताहले एई तिनीडा कोस्टिन प्राय आशी ठाए, तेनु समस्त स्टूडेंट फ्रेंड्स बनांको अनुरद एई तिनीडा कोस्टिन भला भावरे पढ़ी दियन्दू, जोटा की which will help you a lot in exam. Thank you friends.